फेक आईडी का पता करके पूरे मेरे को दे अगर फेक आईडी का पता मैं नहीं कर पाती हूं तू कर बोल दी है तो मुझे क्यों करनी है फेक आईडी का पता मैं क्यों करूंगी फेक आईडी का पता मैंने अपनी वीडियो में डाला होता मैंने लोगों को ऐसे बदनाम किया ह होता तो सब कुछ की गारंटी मेरी होती हर एक इंसान के होती है ऐसे किसी की इज्जत के उपर हम लोग नहीं बोल सकते हैं नहीं किसी की मीडिया में हम इज्जत उचाल सकते हैं कैरेक्टर पर उंगली उठाना एक अलग बात है तो कैसे हो आप सभी उम्मीद करती हूं आप सब चूट रखा है बारिस की वह जो से हां पर सब इसकूल बंदे हैं और नहीं क्लास से चल रहे हैं आज से हरेले के लिए मिट्टी भी लाई बहुत ज्यादा कीली हो रही थी तो थोड़ा बहुत मिट्टी लाई वो भी मैंने सुखाने के लिए बरामदे के नीचे ढाल द बात करूंगी यहां पर फिस्से वही वाली ओरत के लिए यहां पर जो और शुशल मेडिया में मेरे सरयाम इज़त उचाल रही है और जिसको पता नहीं है तो कल शाम एक वीडियो अपलोड हुई उस और आप सभी ने देखी होगी किसी किसी ने मैंने तो देखी मैं नामी कॉमेंट कर रखे थे और जो उल्टा सूल्टा मेरे लिए वीडियो बना रहे थे उनको मैंने वैसा रिस्पॉंस दिया आधी से ज्याधा वीडियो की कल शामना यही वाली टॉपिक क्यों पर बंगी हुई थी आप सभी ने देखी होगी जिनके साथ पहले से मेरी मतलब जि पहले से दया पहले से जोन देखे ज्यादा टोचर किया सभी लोगों को पता है जिन्हें मेरे लिए अभदर कमेंट कर रहे थे उनको मैने वैसा रिस्पॉंस दिया आप सभी देखते देखते आ हो मेरी वीडियो मैने अपने मन से किसी के लिए बातNS नहीं वनाई आप सभी फिर से एक बार मेरी वीडियो चक कर सकते हो, और उनकी वीडियो भी चक कर सकते हो, तो अब यह लोग जोवने हैं तेरा को साफ सूंग गया तु ये तुझे zu खेतों में धक्का मारते हैं और हैं किसी ने मेरे उपर जाम लगाया कि कमला देवी ने इसने मेरे पती से कुट्ता बोला यार मैं उनसे क्यों कुट्ता बोलूंगी इस टाइप की मैंने हर वीडियो का जवाब दिया था हर कॉमेंट का हर उनकी वीडियो का जिसने वीडियो में बोल लखा था वीडियो का जवाब दिया जिन्होंने कॉमेंट कर रह मैंने यह नहीं कहा इससे कि यह लीगल है या इन लीगल है वह एक टाइप की कॉंट्रोर्शी थी और इन लोगों ने मेरे उपर जैसे अभधर अभधर कमेंट कर रखी ते जिसने जैसी वीडियो बना रहे हैं जो जैसा जोटा मेरे उपर आरोप लगा रहा था मैंने उन सभी को रिप्लाइ रिस्पॉंस दिया जो तू भी देख रही है जान बूझकर इतनी बाते मत बनाया कर मैं तेर से कहरी हूं अब इसको मैं यह बताना चाहती हूं आज की डेट में जैसे कि आप सभी को बता होगा सभी यहां पे मेंबर से पढ़े लिखे आज की डेट में सभी हैं को अब बहुत बड़ा पत्व हो आपाद है जैसे यह की डेट में किसी की constraint आइडि नहीं बना सकते हैं और किसी की फोटो निकालके उसकोशा तकाना वह है को हैं कि इन चीजे मों किtı honor पुर्ण नें बारे में उल्टा सब्सक्राइब करा वो हम आगे को वायर नहीं कर सकते हैं यह powerful के यी यह फ्रॉस्वाल पुर्वी से जो तुने सबस्क्राइक क्या है हम यह लीगल है कि बहुत प्रचार के रूप में चल रहा है आज आज भी और बहुत पहले से भी और मुझे पर्मिशन दी थी कि तु इस रिकॉर्डिंग को डाल और वो शत्य था बिलकुल सच था और इसलिए मैंने वो रिकॉर्डिंग डाली मैं तेरे को आज जवाब देना चाहती हूं और ना मैं बिना पूछे किसी की भी कोई आज की डेट मैं किसी की भी कोई फेक आईडी बनाना किसी की प्रूप्राइल में किसी की फोटो निकाल के चिपकाना किसी के कारिक्टर पर उंगुली उठाना उल्टे-शूल्टे मैसेज करके वाइरल आगी को करना और किसी ने बिना पूछे अपने यूट्यूब चैनल में वो डालना वो सब इल्लीगल है तो कहीं जाकर भी पता कर ले वांकि मैं और कॉंट्रोवर्सी की बाते में आपे नहीं लाओंगी वो लीगल है इनलीगल है ऐसा कुछ भी नहीं है लेकिन यह इल्लीगल है जहां तक है जिसने फेक आईडियो नाई है वो मिडिया के सामने आओ करके तो आया कोई नहीं रस्मी मली का एक जो रस्मी मली ने कल साम एक बीजय बना रहे थी उसी के वीजय के एंडिंग में इसमें बोला था तुझी अगर सबूर चाहिए तो मेरी इस्टाग्राम आईडी में आगर है तो वहीं गया इस्टाग्राम आईडी में और उसमें इससे बाते हैं कि वो सभी इसके इंसौर्ट मैंने रख रखे हैं अब यह कुछ-कुछ भी बोलेगी मेरे पास सब सबूर है वीडियो के एंडियो में कहा था तो इस्टाग्राम में मैं तुझे वहां पे तुरूब दिखाती हूं सब कुछ बेशती हूं तुझे इसने न मुझे इस्टाग्राम में मेरा नंबर दिया ना इस्टाग्राम में उस बंदे का की फोटो डाली और नहीं मतलब कुछ सबूत नहीं दिया हां इतना सबूत दिया जो आकाश करके जो आईडी है जो इसने वहां पे य करेंगे मेरी इज़त का सवाल है तु ने सरयाम मेडिया मेरी इज़त उचाल रखी है और तू कहीं भी जाके देख लिए हाथों से अपना चैनल उड़ाओंगी और तू है तुझे परमिशन किसने दी और तुझे ये भी पता था कि ये फेक है या औरिजनल है करके तुझे ये भी पता था तो तु अपनी वीडियो डिलीट अब क्यों नहीं कर रही है कल तो तुने बोला ना कल दिन में की वीडियो में मैंने बोल दिया था कि तु वीडियो डिलीट कर या मत कर उसके बाद तेर मैं उस बंदे के खिलाब क्यों कम्पलेन करों मुझे असका कुछ पता है निया तू उस बंदे का पूरा पता निकालके मुझे सब दे उसके बारे में हर कुछ तू तो वीडियो में बहुत कुछ बोल दी थी ये है वो तो तू मुझे सब प्रूब के साथ भेज एसी सोसेल में पड़ रखी है मेरी अंतरा आत्मा कहते है मैं ऐसी होगी नहीं मुझे किस बात की डर लेकिन कहीं नहीं बहुत गलत है बहुत इल्लीगल है तुझे भी पता है तो मैं कंप्लें तेरे खिलाप है और वापस करोंगी त जब तक ये फेक आईडी का पता करके मुझे ना देगी रसनी मलीक, तब तक मैं इसके उपर वीडियो बनाना बंद नहीं करूंगी, पहली बात तु कान बोल के सुन ले, तुछ से रोज रोज मैं सवाल करूंगी, तू मुझे प्रूप लाके देगी, और मैं जब तक तू पूरा मतलब पता कराके दे, और उस बन्दे तक चा, तूने इतनी हिंमत के साथ ये वीडियो कैसे बनाई, अगर तु फेक आ hijडी का पता नहीं दे सकती है, पहले तू तू पिता करके पूरा मेरे को दे, अगर तू फेक आईडी का पता, मैं नहीं कर पाती हूं, तू कर ब हर एक इंसान के होती है ऐसे किसी के इज्जत के उपर हम लोग नहीं बोल सकते हैं ना ही किसी की मीडिया में में इज्जत उचाल सकते हैं करके पता था यह फेक आईडी है करके तुझे अब पता था उसके बाद भी तुने वीडियो बनाई पता मुझे तक देना पड़ेगा और तब तक मैं तेरे उपर से complaint नहीं हटाऊंगी, अगर तुझे विश्वास नहीं हो रहा है, आज सुभे ही मेरे पास ठाने से फोन आ रखा था, वो वाली recording भी तूँ अच्छे से सुन ले, मैं तुझे कोई धमकी नहीं दे रही हूँ, अब तेरे supporter से लोग बोलेंगे, ये तो तुझे करके, sorry मैंने तीरी fake ID यहां पे डाल रखी है, अगर ऐसा नहीं है तो मैंने तुझे खाली मूली में बदनाम कर रहा है, इसके लिए sorry, ये complaint वापस लोगी, कल मेरे बेटे ने कहा होगा तुस्से, अब हम तुम्हारे उपर complaint नहीं करेंगे, उनके उपर करेंगे उसने ये कहा था, उसमें मैंने भी पड़ा, उसने कहा था, आंटी आपको वीडियो डिलेट करनी पड़ेगी, आपको fake ID, original ID का पता तो चली गया था, तो फिर भी आपने वीडियो क्यों डाली, आप इतनी बातों का बतंगड बनाया, आपको पता था fake ID है, original अगर के, आप आपने वीडियो क्यों बनाई, या आप वीडियो डिलेट करो, या दुबारा से आप वीडियो बनाके इसमें सौरी बोलो, सौरी ये fake ID थी, इसको कोई वो नी ले, real मन आले करके, अगर आप सभी लोगों को, आप सभी लोग जितने audience मुझे देखते हो, जितने भी audience मेरे supporter ह हैं, तो अगर आप चाहते हो, कि मैं जूड बोल रहे हूं, जितनी भी बात इस्टाग्राम में हो रखी है, अगर मैं जूड बोल रही हूं, तो मैं जल्दी ही आपके पास ले के आऊंगी, रही बात मंदिर की मैं फिर से कह रही हूं, मैं मंदिर जरूर जाओंगी, अभी जब तक उसका पता तू मुझे नहीं देगी, रियल आइडी का उसका पता नहीं देगी, उसके बारे में तुझे A to Z सब पता है, सब, और कल तू बोल रही थी, वीडियो की स्टार्डिंग में, फर्स्ट में, बीच में मतलब कि मन्जू नेगी से दूर रहना, ये मन्जू बनेगी ऐसी है, वैसी है, तुमारे दिमाग का दही बना देगी, इस टाइप में तूने बोल रखा था, मन्जू दीदी ने हम सभी लोग को बहुत सपोट किया है, बहुत मोटिवेट किया है, कभी भी उन्होंने कोई गंदा लब्ज, गंदे लब्ज हमारे लिए यूज तो तेरे कहने का मतलब यह है, कि मन्जू का कहना मत मानो, मन्जू ऐसी है, वैसी है, मैं तेर से कहते हो, अब तो सुन गान कोल के, तू भी ना ये मन की कलम जो है, इसका कहना मानना छोड़ ले, ये तुझे ना मूह दिखाने के लाइक नहीं चोड़ेगी, बतारे में मूह मूह दिखाने के लाइक और तुझे भी नहीं चोड़ेगी, इस दिन तू सबूत लागी, तुन्हें रियल आइडी का पता बता दिया, ये है, वो है, ऐसा करके, उसी दिन मैं मंदिर जाओंगी, जाओंगी जरूर भले ही देर हो जाए, मुझे एक हपता हो जाए, दो हपत हो जाए, जिसने भी मेरे खिलाब फेक आइडी बना रखी है, कान खुल की सुन लो, फेक आइडी बना रखी है, निंजा और आकास करके, वो फिर भी मैं कहरी हूँ, अभी भी मैं आप सभी को फुरसत दे रही हूँ, सामने आ जाओ, अगर तुम अच्छे से सामने आके पुलूआई। ऐसके लिए मैं आप कम्पैन करूँगे ना ही मैं मंदिर जाओंगे। अगर नहीं माने तो मैं जरूर कम्पैनी रियल आईडी का पता बने राश्री मलीक देगी, देगी इसको देना पड़ेगा और मैं जरूर मंदीर में जाके। उसके लिए मैं जरूर घाट डाल किया हूंगी जरूर और जरूर क्योंकि जब मेरी गलती नहीं है कोज पुछूंगी मैं तेरे उपर वीडियो बराना कपी नहीं चौनगी जब तक तू सबूर में लाएगी और जब तक तू वीडियो डिलेट करके अपने मुह से ये नहीं सब्सक्राइब करें आपको आप सभी का बहुत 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 धन्यवाद आप सभी कमेर सेक्षे में अपनी राय देखे रहें मिलती हूं आप सभी को फिर से नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं इसका क्या रिस्पांस आता है तब तक के लिए जाए देदू मुता हंद प इस्टाग्राम में उसमें गंदे-गंदे कमेंड मेरे खेलाब मेरे करेक्षों कर रहें थे ऐसी रिलेटेट तो कि कोई यूट्वर है उसने उठा कि बिना मेरे से पूचे परमिशन के बिना गुशचे से उसने अपने यूट्व में डाल दिया शोच्व मीटिया पी डाल सब्सक्राइब करें तरीके से मेरे घर मेरे को डांट कर रही है किसमें डाला हो वह पतानी आकास नाम का एक बंदा है और यूख 11 करके उसने आईडी बना रहे है उसका पता करना है वह बोल रही मेरी क्या गलती इससे बोल जिसने फेक आईडी बनाई है मैंने का फेक आईडी उठाके तो तुने राली तुझे पहले पता कर लिना चीए था यह और इसनल आईडी अगर के तुमने अपनी पर्सो शाम को पर्सो इसने वीडियो अफ्लोड की थी पहले मैंने उसको समझाया उसके बाद हमने सिधे कंप्लैन की थी ओनलाइन अच्छा कर देंगे ना चलो ठीक है उसके बारे में क्या करना पड़ेगा अब वो तो बोल दी मैंने नहीं फेक आईडी नहीं बनाई है कर दो पता कर पूरा ऐसा करकर मेंने फिर वीडियो बना रखी है वह ओर देड़ा व्यार को अगया उरत नहीं हो दैगा है तो मैंने बोला है उससे अभी वीडियो में मैंने कर रहकी है जशनी सिक वारे में आपने मैं यह कंप्लेंट मैं वापस निलूंगी जब तक तु वीडियो डिलीट नहीं करेगी ऐसा मैंने कह रखा उससे तो तुम्हें थाने वालों में थाने आएजी थाना मैं नहीं आ रहा हुए है ज्यादा दूर नहीं है दो तीन किलोमेटर मैं आ जाओंगे आराम से बट वो ज तो कंप्लेंट तो उसी के खिलाब करनी पड़ेगी ना सर मुझी वह उत्तर प्रदेश से है यूपी से हो तुम ने थाने में कैसे मतलब कैसे माजिम से बताया था यह तुम खुद आई थी नहीं सर हमने ओनलाइन कंप्लेंट कर रखी थी वहां पे सब कुछ डाल लगा था पताया होगा आपको सब्सक्राइब आपको तो नमबर मिला है एक बार में थाना आई जाओंगी सर वहां पर अच्छी से गर लोंगी साईबर में भी मैं जाओंगी बाकिशवल में पहले मैं उस और से यह वां रहा हां उस और से मैं यह कहीं है उसने वीडियो टिलीट करनी कि इना दर बताओ तभी कंप्लेन वापस लोंगी मैं ऐसा ना कर नीचे वो तो हम भी कर रहें कर नीचे खी का आप बात करो नहीं तो फिर आपको हमने बता तो रखाया कि उसमें वहीं साइवरसल के नंबर आपको दिये हुगे आप वहां बात करो